वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। जैसे आप सभी को पता ही है कि नए नए कोर्स के साथ कॉन्सेप्ट क्लास में आपके लिए लेकर आता हूँ। आज एक सब्जेक्ट कोर्स है, बहुत ज़्यादा डिमांडेबल है, B C O S one eight three B com general में आपको ये देखने के लिए मिलेगा। तो आप देख पा रहे होंगे कि B C O C one eight three जो है ये कंप्यूटर्स की बात करता है, कंप्यूटर एप्लीकेशन इन बिजनेस, यानी बिजनेस स्टडीज़ में किस प्रकार कंप्यूटर की भूमिका है। तो कंप्यूटर्स की बात करेंगे। अब नॉर्मली कुछ लोग कहेंगे कि सर ये क्लास हिंदी में होनी चाहिए और कुछ लोग कहेंगे कि सर ये क्लास इंग्लिश में होनी चाहिए। तो ये क्लास आपके लिए बायलिंगुअल होने वाली है दोस्तों। Bilingual in the sense content इसका भले इंग्लिश में लिखा हो, लेकिन ज़्यादातर बातें मैं आपको हिंदी में बताता हुआ चलूंगा, क्योंकि कंप्यूटर्स है तो कंप्यूटर्स को कोशिश करो इंग्लिश में आप पढ़ें, क्योंकि IGNOU में पूरी तरीके से आपको छूट होती है, आप पेपर किसी भी मीडियम में दे सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश किसी भी मीडियम में आप अपना पेपर को दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर्स के बारे में। पहला पॉइंट कंप्यूटर सिस्टम। एक कंप्यूटर सिस्टम की अगर हम बात करें, जब भी हम कोई कंप्यूटर बनाने की कोशिश करते हैं तो उसमें हम नॉर्मली देखते हैं कि हमें एक छोटा सा सीपीयू चाहिए होता है, एक मॉनिटर आपने देखा होगा, डन दोस्तों, एक हमें चाहिए होता है कीबोर्ड और साथ में एक माउस, ठीक है। और सबसे ज़रूरी क्या हो गई आपकी बिजली, ये तो हमें चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो जब हम एक कंप्यूटर सिस्टम बना रहे होते हैं तो उसमें दो मेजर पार्ट्स होते हैं, एक होता है आपका हार्डवेयर और एक होता है आपका सॉफ्टवेयर। तो उसी की सबसे पहले हम बात करेंगे, पहला क्वेश्चन ही एग्जाम में आता है ये, व्हाट इज हार्डवेयर और व्हाट इज सॉफ्टवेयर. ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हार्डवेयर की। जब भी आपसे पेपर में पूछा जाए कि हार्डवेयर क्या होता है तो आप कहेंगे हार्डवेयर आर दोज कंपोनेंट्स, वो तत्व, वो कंपोनेंट्स होते हैं, वो मुख्य हिस्से होते हैं कंप्यूटर सिस्टम के जो फिजिकल होते हैं और कंप्यूटर सिस्टम का बेसिक होते हैं। इनके बिना कंप्यूटर सिस्टम नहीं बन सकता। जितने सॉफ्टवेयर होते हैं वो हार्डवेयर के अंदर ही क्या किए जाते हैं, ऑपरेट किए जाते हैं। तो हार्डवेयर में सबसे पहले आता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू। क्या आता है दोस्तों हार्डवेयर में सबसे बड़ी चीज है सीपीयू, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, आप कह सकते हैं ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर इसे कहा जाता है, दिमाग, है ना। बिना इसके कोई भी कंप्यूटर नहीं चल सकता, ये बात आपको याद रखनी है। CPU is responsible for processing instructions. जितने भी इंस्ट्रक्शन हम कंप्यूटर को देते हैं उन्हें प्रोसेस करने का काम कौन करता है हमारा, उन इंस्ट्रक्शंस को प्रोसेस करता है हमारा CPU. Clear. Carrying out task, it controls all other parts of the computer. ये कंट्रोल करता है सारे पार्ट्स को कंप्यूटर के, चाहे मॉनिटर हो, चाहे आपका कीबोर्ड हो, चाहे आपका माउस हो, वो सभी क्या होंगे, हार्डवेयर के तौर पर सीपीयू से कनेक्टेड होते हैं। सीपीयू के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसके अलावा एक होती है रोम। रोम का नाम आपने सुना होगा, रीड ओनली मेमोरी। तो जो रैम होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी जो होती है, it's a temporary storage device. ये क्या है, एक टेम्पररी स्टोरेज है, है ना। Holds data that the CPU is actively using, CPU के अंदर लगी होती है। RAM is fast but volatile. Volatile in the nature, volatile शब्द जो है ये बार बार आपको परेशान करेगा, याद रखना। वोलेटाइल का मतलब होता है temporary. Temporary in the sense जो रैम के अंदर फीड होता है, जैसे ही लाइट कट होगी सिस्टम को आप ऑफ कर देंगे, उसके बाद ये रैम पूरी तरीके से जीरो हो चुकी होती है। लेकिन रीड ओनली मेमोरी जो होती है नॉन वोलेटाइल होती है, इसमें जो डाटा रहेगा वो सेव रहेगा, चाहे पावर हो चाहे पावर ना हो। Mean data is lost when the computer shut down. जैसे कंप्यूटर शट डाउन किया जाएगा रैम का सारा डाटा क्या हो जाता है, डिलीट हो जाता है, क्योंकि RAM is Volatile in nature, volatile होती है नेचर में। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट आपसे पूछा जाता है स्टोरेज डिवाइसेस कितने प्रकार के होते हैं। तो स्टोरेज डिवाइसेस मेजरली आपको यहाँ पर टू प्रकार के दिखाई देंगे, दो तरीके के दिखाई देंगे। पहला है आपका hard disk drive, H D D, hard disk जिसे हम कहते हैं, एक ट्रेडिशनल स्टोरेज डिवाइस है। ये क्या है दोस्तों? ट्रेडिशनल स्टोरेज डिवाइस, यानी जब से कंप्यूटर पद्धति दुनिया में शुरू हुई है तब से इन्हीं स्टोरेज डिवाइस का हम इस्तेमाल करते आए हैं। लेकिन ये एच डी डी कार्ड जो अब नए आए हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव जो आई हैं, जो कि एच डी डी के साथ भी काम करती है, नए नए लैपटॉप्स में आजकल लोग लगवा रहे हैं इन्हें स्पीड को बढ़ाने के लिए, डाटा को स्टोर करने के लिए। ये जो है ये ज़्यादा फास्टर होते हैं एच डी डी कार्ड से। ठीक है, जो एच डी डी कार्ड होते हैं, हार्ड डिस्क होती है, वो मैग्नेटिक प्लेट से बनी होती है, ये बात आपको याद रखनी है। H D D use the flash memory to store data. ये क्या है, ये फ्लैश मेमोरी को यूज करती है, much faster than H D D device, H D device से ज़्यादा फास्ट होती है। एक्सपेंसिव फॉर द, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी, क्यों? क्योंकि एक नई टेक्नोलॉजी है, जब भी नई टेक्नोलॉजी आती है वो पुराने के मुकाबले क्या होती है, थोड़ी सी महँगी होती है। ये भी कहाँ लगे होते हैं, एच डी डी हो चाहे एस एस डी हो, ये भी आपको सी पी यू के अंदर ही देखने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट आता है आपका मदरबोर्ड। मदरबोर्ड आप कह सकते हैं सी पी यू के मेन बोर्ड होता है जिसमें सारी चीजें कनेक्ट होती हैं। This is the main circuit board. क्या होता है? मेन सर्किट बोर्ड होता है, है ना, जिससे सारे हार्डवेयर कनेक्ट होते हैं, चाहे आपका माउस हो, आपका क्या हो, कुछ भी हो, आपका माउस के साथ साथ आपका कीबोर्ड हो, कुछ भी आप इसमें कनेक्ट करेंगे। It provides a common communication pathway for data to flow between them. ये आप कह सकते हैं डाटा को प्रोसेस करने की प्रोसेसिंग यूनिट जो है पूरी सीपीयू, उसके अंदर सबसे मेन फंक्शनिंग यूनिट होती है, बैकबोन ऑफ द सीपीयू आप इसे कह सकते हैं। डन दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है आपका हार्डवेयर। जो डिवाइसेस होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। हार्डवेयर जो हम लगाते हैं सिस्टम के साथ, पूरा सिस्टम जिस हार्डवेयर से बनता है उन्हें दो बात में कैटेगराइज किया गया है, आप कह सकते हैं। यहाँ पर ये क्या बन गई है, कैटेगरी बन गई है, कितनी, दो कैटेगरी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी किसकी, हार्डवेयर की। एक है इनपुट डिवाइस, जो क्या करते हैं, जो आप ऐसा कह सकते हैं जो इन्फॉर्मेशन को इन करते हैं, इनपुट है ना, कहाँ से बनाए सब इनपुट, जो इन्फॉर्मेशन को क्या करें, इन करें सिस्टम के अंदर, और जो सिस्टम से इन्फॉर्मेशन को बाहर निकालते हैं दैट इज आउटपुट डिवाइस. तो these are how you interact with the computer and provide information. याद रखिए जब हम कंप्यूटर के अंदर प्रोवाइड करते हैं इन्फॉर्मेशन को इनपुट डिवाइस, जैसे कीबोर्ड है आपका, माउस है, स्कैनर है, पीडीएफ को स्कैन किया, कंप्यूटर के अंदर ट्रांसफर को इनपुट कर दिया। वेब कैमरा है, जब आप लैपटॉप के सामने का छोटा सा कैमरा खोलते हैं, लैपटॉप में लगा होता है, कंप्यूटर में भी आप लगा सकते हैं अलग से, तो उसके अंदर जो पिक्चर बनती है वो हम पिक्चर को क्या कर रहे हैं, उसके अंदर इनपुट डाल रहे हैं। उस कैमरे के थ्रू हम क्या कर रहे हैं, इनपुट डिवाइस के थ्रू हम इंफॉर्मेशन को सिस्टम के अंदर डाल रहे हैं, that is called input devices. Output devices कौन होते हैं, जो इंफॉर्मेशन को आउट करते हैं, डिस्प्ले करते हैं, डिस्प्लेज इंफॉर्मेशन। आप इसे कह सकते हैं, प्रोवाइड की जगह कह सकते हैं, है ना, Inputting the information, ठीक है, इंफॉर्मेशन को पुट करना और डिस्प्ले करना एक अलग चीज हो गई। डिस्प्ले करता है जैसे मॉनिटर है आपका, कोई मटेरियल आपने प्रिंट किया वो भी आउटपुट डिवाइस, स्पीकर में आपने गाने सुने वो भी आपका क्या होगा, आउटपुट डिवाइस दोस्तों। क्लियर, ये आपके पेपर में कई बार आ चुके हैं सवाल। अब बात करते हैं हम यहाँ पर हमारा हार्डवेयर कंप्लीट हो जाता है। हार्डवेयर जैसे कंप्लीट होता है हम पहुंच जाते हैं सॉफ्टवेयर पर। सॉफ्टवेयर में सबसे पहला सॉफ्टवेयर होता है ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर, जिसे हम विंडो के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। विंडो, इनके बिना तो सिस्टम बिल्कुल क्या है, खोखला है। This is the foundation software, इसलिए इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं फाउंडेशन सॉफ्टवेयर। इतनी सी बात आपको याद रखनी है। मैनेज ओल्ड हार्डवेयर कंपोनेंट्स, जितने भी हार्डवेयर कंपोनेंट्स होते हैं इनको मैनेज करने का, उनके पीछे क्या आप कह सकते हैं कमांड देने का काम करता है operating system. Provides a platform for running software. इसके बिना कोई भी अन्य सॉफ्टवेयर नहीं चलाया जा सकता। पहले बेसिक ये डालना पड़ेगा, फाउंडेशन डालना पड़ेगा। किसी भी सॉफ्टवेयर को आप किसी न किसी विंडो में इंस्टॉल करते हैं तो विंडो बेसिक बन जाती है, बाकी सॉफ्टवेयर उसके अंदर रन होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल विंडोज है अपने आप में, एप्पल के लैपटॉप में मैक चलता है, लिनक्स है और एंड्रॉइड भी अपने आप में आज के समय में क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर है। फिर आते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर, जो कि किसके अंदर, जो किसके अंदर चलाए जाते हैं, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर चलाए जाते हैं। Essential programs that support the operating system, operating system को सपोर्ट करते हैं, हार्डवेयर को सपोर्ट करते हैं, एज ए डिवाइस ड्राइवर्स भी हो सकते हैं, डिस्क फॉर्मेटिंग्स भी हो सकती हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पर एक चीज देखेंगे कि सॉफ्टवेयर दो प्रकार के हमने देखे, सिस्टम सॉफ्टवेयर और आपका कौन सा सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट जो हम यूज करते हैं that is called application software. क्या होते हैं इनको समझिए। फोन में भी हम बहुत से एप्लीकेशंस डालते हैं। एप्लीकेशंस की खास बात ये होती है स्पेसिफिक टास्क के लिए होते हैं। जैसे आप कहेंगे सर स्पेसिफिक टास्क के लिए कैसे होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यूट्यूब है, लर्निंग के लिए हो गया, व्हाट्सएप चैटिंग के लिए हो गया, फेसबुक अपने फोटोज को शेयर करने के लिए हो गया, है ना, इंस्टाग्राम नाच गाना करने के लिए हो गया। तो स्पेसिफिक टास्क के लिए होते हैं आपके क्या, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दोस्तों। ठीक है, तो ये क्या होते हैं, इसमें आता है सबसे पहले प्रोडक्टिव सॉफ्टवेयर। प्रोडक्टिव सॉफ्टवेयर कैसे होते हैं, जैसे जिनसे हम प्रोडक्शन का काम करते हैं। जैसे वर्ड प्रोसेसिंग में आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, स्प्रेडशीट में आपका एक्सेल हो गया, प्रोडक्शन में काम आते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में आपकी प्रेजेंटेशन हो गई, जैसे आपके सामने प्रेजेंटेशन खुली हुई है, ये किस में बनी है, ये पीपीटी आपकी माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में बनी है। वेब ब्राउजर्स हो गए, जैसे आपका गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, ये सब क्या है, सर्च इंजन हैं। जितने भी गेम्स हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्रिएटिव सॉफ्टवेयर है, जैसे फोटोशॉप हो गया आपका, कोरल ड्रॉ हो गया, वीडियो एडिटिंग के सॉफ्टवेयर्स हो गए, ओपीएस स्टूडियो हो गया, ये सब क्या है दोस्तों, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। These all are installed in the, आप कह सकते हैं ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर। ठीक है दोस्तों, याद रखना ओएस में ये क्या किए जाते हैं, इंस्टॉल किए जाते हैं। तो उम्मीद है बेसिक से क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर आपको यही क्लास हिंदी में भी चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं। हिंदी में जल्द ही इस कोड की और भी क्लासेस आएंगी। ये केवल एक डेमो था, आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।